मेरी जन्म कुंडली के आठवें भाव में पाँचवें भाव का स्वामी शनि और सातवें भाव का स्वामी बृहस्पति युति कर रहे हैं। क्या यह असफल विवाह का संकेत देता है? इसके क्या प्रभाव हो सकते हैं? यदि आपके पाँचवें भाव का स्वामी शनि और सातवें भाव का स्वामी बृहस्पति आठवें भाव में युति कर रहे हैं, तो ये रिश्तों और विवाह के बारे में दिलचस्प सवाल उठाता है। आठवां भाव परिवर्तन, रहस्य और साझा संसाधनों को नियंत्रित करता है, इसलिए इस युति का गहरा प्रभाव पड़ता है। पाँचवें भाव का स्वामी शनि रोमांस और रचनात्मकता के प्रति अनुशासित दृष्टिकोण का संकेत देता है। ये प्रेम मामलों में देरी या कर्म संबंधी सबक ला सकता है। सातवें भाव का स्वामी बृहस्पति विवाह और साझेदारी को नियंत्रित करता है। यहाँ इसका स्थान गहराई और सार्थक संबंधों की खोज को दर्शाता है, लेकिन यह ईमानदारी और भावनात्मक पारदर्शिता की भी मांग करता है। ये युति रिश्तों में चुनौतियों का संकेत दे सकती है, जैसे सत्ता संघर्ष, गलत संचार या विश्वास और साझा करने के बारे में सबक। हालाँकि, यह असफल विवाह की गारंटी नहीं देता है। इसके बजाय, यह आपसी विकास और परिवर्तन की आवश्यकता की ओर इशारा करता है। यदि यह अच्छी तरह से देखा जाए, तो ये संयोजन संबंधों को गहरा कर सकता है और लचीलेपन पर आधारित साझेदारी बना सकता है। मंत्र, ध्यान और आध्यात्मिक अभ्यासों के माध्यम से बृहस्पति और शनि को मजबूत करने जैसे उपाय उनकी ऊर्जाओं में सामंजस्य स्थापित कर सकते हैं। याद रखें, आपका चार्ट निश्चितता नहीं, प्रवृत्तियाँ दिखाता है। जागरूकता और प्रयास के साथ आप इस स्थिति को सकारात्मक रूप से नेविगेट कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए सदस्यता लें।